बीबी की स्क्वाड वर्सेस ओजी उनकी जो फाइट है वो आपको देखने को मिलने वाली है। सैफ द स्टार खिलाड़ी बिग ब्रदर ई स्पोर्ट्स के, उनको डाउन किया गया। रिवाइव करने का कोई दूसरा मौका दिया नहीं जाएगा। ब्लीड आउट क्या वो हो गए? जी नहीं, उनको वहाँ पर पकड़ लिया गया। रेकलेस उनको पता है कि खिलाड़ी रिवाइव कर रहा है, क्या वापस से उनको पकड़ा गया या फिर नहीं, वो देखने वाली बात। मोहित कल के दिन पे बहुत अच्छा उन्होंने खेला था। शुरुआत एक बार फिर से कुछ उसी प्रकार।
कम। पाँच यूटिलिटीज तो आप लेके चले, चाहे वो ग्रेनेड हो, चाहे वो स्मोक हो, और अब स्मोक की बात करें, चले यहाँ पे वो यूज़ भी हमें होता हुआ देखने को मिल रहा है। फाइट ज़रूर से यहाँ पे स्टार्ट होता हुआ। एफएस की बात ही हम कर रहे थे, लेकिन मौका यहाँ पे बन सकता है।
ओ
दो दो बग्गी इनके सामने, एक खिलाड़ी को डाउन किया, लेकिन दूसरे खिलाड़ी को डाउन करने से पहले ऑफन को वहाँ पे डाउन किया जाएगा। टर्बो संभालने की ज़रूरत है इस पारी को, इनका साथ ज़रूर से मिल रहा है, लेकिन अब एक लौते खिलाड़ी रहने वाले टर्बो, क्या यहाँ पे सफ़र समाप्त होगा? पहली टीम क्या यहाँ से एलिमिनेट हो सकते हैं या फिर अपने टीममेट को संभाल लेंगे इस फाइट में? यूटिलिटीज के ऊपर जा रहे हैं, पता है कि अगर ग्रेनेड से एक आध ओपनिंग मिल गई तो फ़ायदा हो सकता है, लेकिन अपने ही टीममेट को उस दौरान ग्रेनेड से उड़ा देंगे। उन्हें
स्क्वाड थोड़ा पीछे निकल सकती है, वो जो लूट है उसे वो बढ़ा सकते हैं, पर नहीं, वो भी पीछे नहीं गए। और बीबी के पास खैर वो आखिरी कंपाउंड था यासनाया पोलियाना का, जहाँ से वो पीछे नहीं जा सकते थे। सैफ, उन्होंने उजी का इस्तेमाल किया, एक खिलाड़ी को डाउन किया गया, दूसरे को डाउन कर सकते हैं।
वाओ।
व्हाट वो सामने खिलाड़ी आया रेकलेस, उनको ध्यान देना चाहिए था। अपने दो से तीन खिलाड़ी वो खो बैठे और अब ओजी मात्र केवल एक खिलाड़ी के साथ संधू, जो कि बहुत ज़्यादा दूर थे। नैनोबे उनको भी समाप्त कर दिया गया। अक्षत खिलाड़ी बहुत ज़्यादा ओपन में पकड़े गए और उनको भी पता था कि जो नॉक खिलाड़ी वो तो फिनिश हो ही जाएगा, जो अपने कदमों पर है उसको गिराया जाए। और चलते ही चलते, देखते ही देखते टीम गुजरात टाइगर्स, उन्होंने तो फाइट ली भी नहीं, वो तो बस रोटेट कर रहे थे और उनको वहाँ पर समाप्त किया गया। एनिग्मा वर्सेस टीम एम्पायर, शुरुआती दौर में हमने इन दो टीम्स की फाइट देखी थी और अब वो जो फाइट वहाँ पर अधूरी रह गई थी टीम एम्पायर, क्या उसे वो पूरा करना चाहेंगे या फिर टीम एनिग्मा वो चाहेंगे कि एक जो फ्रैग मिला था उसे चार में तब्दील किया जाए।
लेकिन बिग ब्रदर ई स्पोर्ट्स उनका भी इस मैच से सफ़र समाप्त होता हुआ आखिरी खिलाड़ी जो थे प्लीज़ उनके बाहर ही समाप्त हो गए। ये मैच थोड़ा सा फंस गया था स्टार्टिंग के टाइम से, लेकिन हिंदुस्तान गेमिंग इनके लिए भी एक चैलेंज आ चुका है। चैलेंज आते के साथ उनके कुछ खिलाड़ी को वहाँ पे डाउन किया गया है। देखने वाली बात रहेगी कि क्या अपने आप को संभाल पाएँगे। अच्छा बचे हैं यहाँ पे। जिस तरीके से उनकी एचपी थी, अगर ग्रेनेड का हल्का सा भी डैमेज आता तो डाउन हो सकते थे। बट इसी बीच जिस तरीके से इनिग्मा कवर्स में अपने आप को रोक के रखे थे, हैरी को वहाँ पे डाउन भी किया गया, समाप्त भी कर दिया जाएगा सूर्या की तरफ़ से। और एओजी का इस्तेमाल हम बहुत रेयर देखते हैं, लेकिन स्मोक के अंदर अगर आप जा रहे हो थोड़ा संभल के जाए।
ओ ओ
अगेन ट्राई किया गया, गाड़ी से कुचलने की वो कोशिश नाकामयाब।
नहीं, वहाँ पे वो खिलाड़ी नॉक हुआ, एम्पायर उनके ऊपर गाड़ी चढ़ गई और वो वहाँ पर नॉक दिखाई दी और टीम एम्पायर अब मात्र केवल एक आखिरी खिलाड़ी के साथ मौजूद रहेगा। जादू, उन्होंने रॉक्सो को रिवाइव कर दिया। जादू वो थोड़े फ्रैग्स निकालना चाहते थे बट इन्फिनिटी के द्वारा उनको नॉक किया गया।
एक कप्तान यही करता है, खुद के से साथ ही साथ अपने टीममेट का भी ध्यान रखते हैं। एग्जैक्टली सोमराज वही कर रहे हैं।
दूसरी तरफ़ teamsoul के भी खिलाड़ी थोड़े से फंसते हुए देखने को मिले। कमला बॉय डाउन किया गया, रिवाइवल की वो ज़रूरत, ग्रेनेड काफ़ी अच्छा अभी की तरफ़ से हिंदुस्तान गेमिंग जवाबी कार्रवाई कर रहे हैं। आप देखिए सीधा आगे बढ़ के एक और खिलाड़ी को वहाँ पे डाउन करने में कामयाब हो जाते हैं। क्या यहाँ से संभल पाएँगे? जी नहीं, एक एक करके डाउन किया गया और हिंदुस्तान गेमिंग चार फिनिश पॉइंट निकालेंगे। क्या एनटीटी को वन we four? चलिए वो शायद हम कंफर्म करेंगे, बट अभी ने जिस तरीके से टीम को संभाला है, मात्र दो खिलाड़ी हैं, लेकिन कॉन्फिडेंस में कोई कमी नहीं।
जो आप कह रहे थे वन वी फोर, जी हाँ उन्होंने वन वी फोर किया है। अभी मैंने फिनिश फ़ीड रीड किया। नहीं, बट teamsoul उनके पास भी फिनिशेस आते हुए दिखाई देंगे। हाईलाइट की बात करेंगे, रिप्ले की अगर बात की जाए तो आरटीजी उन्होंने पुश करना ज़्यादा सही समझा और उन्होंने पुश किया भी तो किनके ऊपर? टीम ब्लाइंड, जिनके पास बहुत समय से वो कंपाउंड था, चारों खिलाड़ी वहाँ पर बचे हुए थे, गए और एलिमिनेशन झेलना पड़ा।
पाँच टीमें हमें देखने को मिल रही है, बट हिंदुस्तान गेमिंग के अभी ने जिस तरीके से कारनामा करके दिखाया, गॉब्लिन भी यहाँ पे जिस तरीके से स्प्रे किए, कंट्रोल में देखने को मिल रहे थ्री टाइम है, मुश्किल होता है कई बार इस स्कोप के साथ लॉन्ग रेंज में, लेकिन उतने ही सफ़ाई से आसानी से वो कारनामा कर रहे हैं। लेकिन ओमेगा भी ज़्यादा पीछे रहेंगे नहीं, अक्षत का भी वहाँ पे साथ मिल रहा है। खिलाड़ी नॉक ज़रूर से कोई कर रहे हैं, लेकिन समाप्त उन्हीं के टीममेट कर रहे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर। और एमडब्ल्यू उनके पीछे ब्लाइंड के मान्या भी पड़ चुके हैं। कल का वो डे याद आता है जहाँ पे teamsoul ने चिकन डिनर निकाला था, या आज के डे पे भी वो चिकन के साथ शुरुआत करना चाहते हैं, या फिर ब्लाइंड जिस तरीके से वो इंतज़ार कर रहे हैं काफ़ी समय से, एक अच्छा चैलेंज रखेंगे टीम ब्लाइंड। क्या उतने व्हीकल्स है जिसको ये आगे जाके पार्क करके ब्लास्ट करके अपने लिए एक अच्छा कवर बना सके?
कल के दिन पे इनके सामने आरटीजी की स्क्वाड थी और फोर वी फोर का वो आखिरी मुकाबला था ओमेगा। उनको स्पॉट किया गया, आसानी से उनको डाउन किया गया। ब्लाइंड वो रश करने की कोशिश कर सकते हैं, जोन के अंदर उनको जाना है, आसानी से वो जोन के अंदर पहुँच भी गए। ओमेगा इकलौते ऐसे खिलाड़ी थे जो जोन के अंदर आए थे और आते उनको डाउन किया गया। गॉबलिन, अक्षत, नियो, अभी भी वो तीन खिलाड़ी सर्कल के बहुत ज़्यादा बाहर। गॉबलिन एक बार फिर से उनको डैमेज पड़ता हुआ इस पावर वापस डैमेज देने की होड़ में लगे हुए नियो, उनको भी स्पॉट किया गया। ब्लाइंड पाँच फिनिशेस के साथ है, वहीं पे teamsoul उनके पास टोटल नौ फिनिशेस आपको दिखाई देंगे। ओमेगा अभी तक उनको फिनिश नहीं किया गया। मुझे बस ये देखना है कि क्या अभी भी उनको वहाँ रिवाइव किया जा सकता है इस पावर स्टन ग्रेनेड का इस्तेमाल या फिर वो स्मोक के अंदर फंस गए।
बिल्कुल वहाँ पे अच्छी बात यह है कि रिवाइवल मिल रहा है, लेकिन बुरी बात गॉब्लिन स्मोक के साथ जाना चाह रहे थे सर्कल के अंदर, लेकिन अंदर आते के साथ ही उन्हें भी डाउन किया गया। नियो अब इनके कंधों पे काफ़ी ज़्यादा भार होने वाला, देखने वाली बात होगी वो कनेक्ट करा पाएँगे या फिर नहीं, बट नियो को भी समाप्त कर दिया जाएगा। टीम ब्लाइंड आज के डे पे आते के साथ वो शुरुआत किए हैं, जहाँ पे एक अच्छा खासा फिनिश पॉइंट, टोटल नौ फिनिश पॉइंट के साथ वो विनर विनर चिकन डिनर निकाल के जा चुके हैं।